हलो इस्ट्रेंट्स, वेलकम को चानल सब कुछ नो, आज आप लोग पढ़ेंगे NCRT क्लास 9 मैत का प्रस्नावली 3.2 का इंटोर्डक्शन और प्रस्नावली 3.2 इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने प्रस्नावली 3.1 पूरा कम्प्लीट किया था अगर आप लोग चनल पनना है, चनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज्यादा ज्यादा सेर करिए ताकि सभी लोग घर बठे, आसानी सा अनलाइन पढ़ाई कर सका तो यहां देखिए, यह जो 3.2 का इंट्रोडक्शन है, काफी इंपोर्टेंट है इससे आप लोगों को किसी भी कलास में, आप लोग जब उंचे कलास में जाएंगे तो इससे कोस्चन पूछे जाएंगे, या कोई भी कम्प्टीशन वाला एक जाम देने जाएंगे आप लोग तब भी यहांस कोस्चन पूछे जाएंगे, तो आप लोग ध्यान से इसको पाले इंट्रोडक्शन को समझेंगे और फिर प्रस्नावली 3.2 को भी सॉल्व करना सीखेंगे तो हम लोग इसमें सबसे पाले देखते हैं आप लोग ने संख्या रेखा पड़ा पाले चेप्टर में संख्या रेखा आप लोग ने जाना था तो पाले संख्या रेखा से हम लोग समझते हैं संख्या रेखा में आप लोग ने देखा था कि बीच में कहीं एक जगा हम लोग 0 लेते हैं राइट साइड में बराबर दूरी पर प्लस वाले संख्या होते हैं प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4 ऐसे राइट साइड में 0 के प्लस वाले संख्या होते थे संख्या रेखा पर और बायर साइड में माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 ऐसे माइनस वाले संख्या होते थे यहां पर आप लोग निर्दे सांग ज्यामीत पढ़ रहा है तो इसमें क्या करना है किसी तल पर एक बिंदु की इस्थिती बताना है इसको आप लोग पढ़ रहा है इसमें क्या था किसी संख्या रेखा पर बिंदू की स्थिति बताना था जब कि इसमें किसी तल पर बताना है किसी बिंदू की स्थिति को तो इस निर्दसाइक जामीत में तो हमने पहले चेप्टर में बताया था संख्या रेखा मालनी जी एक और संख्या रेखा हम लोग ठीक इसी तरह का ऐसे उपर से नीचे की तरफ लेते हैं बीच में मालनी जी यहाँ 0 हम लोग लिखते हैं इधर उपर के साइड में प्लस वाले संख्या हम लोग ले लेते हैं और जीरो से नीचे के साइड में हम लोग माइनस वाले संख्या ले लेते हैं ऐसे तो ध्यान दिजिए ये दोनों संख्या रेखा हिया ये 36 लाइन इसको काते हैं ये उपर से नीचे को और्धवाधर लाइन काते हैं कोई भी लाइन आप लोग कहीं भी देखेंगे अगर उपर से नीचे लाइन हो तो उसको और्धवाधर लाइन काते हैं और बाए से दाए साइड में ऐसे हो तो इसको 36 लाइन काते हैं इन और्धवाधर और 36 लाइनों को अगर हम लोग इस परकार से मिलाद दोनों को ध्यान्दी जी यह क्या कर रहा है यह संख्या रेखा हमने 36 में लिया यह संख्या रेखा उर्धवाधर में लिया हम क्या करा हम लोग यह 36 रेखा संख्या रेखा जो है और यह उर्धवाधर जो रेखा है इस दोनों को अगर हम लोग एक में मिलाना तो देखिए कैसे मिलाना है, ये 0 को हम लोग ऐसा मिलाएं कि इस 0 पर आए, मतले भी ये जो बिनदू है, 0 और ये बिनदू 0, हम लोग दोनों ऐसा रखांगे, 2 0 एख पर आज़ाएं, देखिए कैसे हम लोग यही दोनों को एक में मिलाते हैं मालने जिए ये 0 हा ये वाला हम लोग फिर से बनाते हैं ये प्लस 1 हा ये प्लस 2 हा ये प्लस 3 हा ये प्लस 4 हा और इधर के तरफ देखिए माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 इस तरह से हैं हम लोग क्या करते हैं इस वाले लाइन को जो 36 वाला लाइन है ये जो उर्दवाधर वाला लाइन है इसको इसी पर रख देते हैं कैसे रखेंगे ये वाला बिंदू इस बिंदू पर रखना है मतलब ऐसे बनेगा कुछ ये बिंदू हमने इसी पर रखा तो संख्याई ये देखिए उपर चले जाएंगे ऐसे प्लस वन प्लस टू प्लस थी प्लस फोर इस तरह से हुआ और नीचे ये मैनस वाले आ जाएंगे मैनस वन मैनस टू मैनस थी मैनस फोर इस तरह से तो देखिए हमारा तल जो है इस सम्तल ये जो हमने लिया था ये सम्तल है, चार भागों में बट गया है, देखिए, एक, दो, तीन, चार भागों में बट गया है, इस सम्तल पर पूरा ऐसे उपर से नीचे है, और बाइस दाय लाइन खीचा, तो चार भागों में बटे गाई, तो देखिए, इसको हम लोग कहते हैं, चार भागों में किनते हैं देखिए पहले का बाद यह दूसरा आपता है यह है कि सेकेंड चतुर्थांस इसको काते हैं थर्ड चतुर्थांस और इसको काते हैं फोर्थ छतुर्थांस तो दिखी ए 45 ऐसे होते हैं जब हम लिएशितल पर धियान दिजितल क्या कहने वाले हैं लिए गूसरी कोरण फार दूसर काते हैं सीधे हैं सिधे मतलब हैं एक दूसर है कि कुणी वाणा है ऐसे दो लाइन जा हम लोग खीचेंगे तो एक लाइन को देखिए कहेंगे इसको कहेंगे यक्स अच ध्यान दीजिए अगा आप लोग क्लासेट में पड़ भी चुके हैं इस वाले लाइन को जो ये 36 लाइन है 22 से दाएं वाला जो लाइन होता है इसको कहते हैं यक्स अच उपर से नीचे वाला जो लाइन होता है इसका नाम होता है वाई आज यहाँ पर हमने आप लोगों के समझने के लिए इसको बनाया था इसको यहाँ सहताते हैं आप तो देखिए अब यह जो तल हो गया ध्यान दिजिए यह जिस तल पर हमने बताया यह वाई बोर्ड है यह एक तल है जिस तल में यक्स अच और वाई अच तथा चारो चतुर्थांस दिये हो उस तल का नाम क्या हो जाएगा कार्तिय तल याद रखिएगा इसको कार्तिय तल इसी को यक्स वाई तल भी कहते है इसी को किसको कहेंगे जिस भी तल पर यक्स अच वाई अच और चारो चतुर्थांस दिये हो उसी तल का नाम क्या होता है कार्तिय तल या यक्स वाई तल कार्तिय तल और इसी कार्तिय तल के द्वारा ही इसी कार्तिय तल पर इन अच्छों के द्वारा ही किसी बिंदु का स्थान निर्धारित किया जाता है किसी बिंदु का स्थान निर्धारित करने के लिए यह जो कार्ती यह तल जिनों ने बनाया जिन बन बैग्यानिक ने इसका प्रतिपादन किया उनका नाम है रेने देकार्ते उन बैग्यानिक का नाम है जिनों ने इसका खोज किया था तो आप लोगों ने चतुर्थान समझ लिया इसको पहला दूसरा इसको तीसरा इसको चोथा काते हैं यहां जहां पर दोनों अच्छ यक्स अच्छ और वाई अच्छ जहां पर दोनों यक्स अच्छ और वाई अच्छ जिस बिंदु पर मिलते हैं एक दूसरे को प्रती छेदित करते हैं एक दूसरे को काते हैं उसे हम लोग काते हैं मूल बिंदू इसका नाम क्या है यहां लिखते हैं मूल बिंदू क्या नाम है इसका मूल बिंदू जहां पर यह सच वाई यह दोनों एक दूसरे को काड़ते हैं वहाँ उसका नाम है मूल बिंदू अब इसमें आता है बात निर्दे सांग का निर्दे सांग किसको काते हैं मूल बिंदू का जो निर्दे सांग होगा इसका इसका निर्दे सांग होगा आप लोग याद रखेंगे अभी पता चलेगा निर्दे सांग किसको करते हैं निर्दे सांग किसको करते हैं निर्दे सांग किसको करते हैं निर्दे सांग किसी बिंदू की स्थिती बताने के इसा दोनों को कॉमा लगा के ब्रैकेट में लिखते हैं ये होते हैं निर्देशांग दो जो सूचना होंगे किसी बिंदू की स्थिती को बताने वाले उनहीं को निर्देशांग कहेंगे और इसमें आप लोगों को चिन ही याद रखना है पहले चतुर्थांस का चिन क्या सभी चतुर्थांस में दो दो बिंदू होंगे दो सूचना है दो निर्देशांग तो इसका देखिए चतुर्थांस पहले का जो चिन होता है दोनों प्लस प्लस होता है इसमें जो भी संखिया होंगे जो भी सूचना मिलेगा दोनों का चिन क्या होगा प्लस होगा इसमें देखिए क्या होता है इसमें होता है माइनस प्लस इसमें होता है माइनस माइनस इसको याद रखना आप लोगों को और चोथे चतुर्थांस में होता है प्लस माइनस ये आप लोगों को याद रखना है अब इसी चतूर थांस को हमको और डिटेल में इसमें समझना है अभी निर्देशांग कैसे लिखते हैं कैसे किसी बिन्दू की स्थिती बताएंगे तो फिर आगे हम लोग देखते हैं इसको यहाँ सहटाते हैं आप तो देखिए अब हम लोग यहां समझते हैं यहीं हमने कारती तल इसको बना लिया है मतलब दोनों अच्छ होगा है और चार चतूर थांस होगा तो यह इसी का नाम है कारती तल इसमें माल लिजिए हम लोग क्या करते हैं कि कोई बिंदू यहाँ पर ले लेते हैं कोई बिंदू हमने यहाँ पर ले लिया है अब इस बिंदू का नाम माल लिजिए है P P कोई बिंदू है इस बिंदू का हमको निर्दे सांक बताना है ध्यान दीजिएगा निर्दे सांक मतलब यक्स अच्छ से कितना दूरी पर है वाई अच्छ से कितना दूरी पर है हम लोग इस बिंदू को थोड़ा किनारे और लेते हैं तब आप लोग अच्छ समझेंगे तो देखिए हमने क्या किया है इस तल में हमने कोई एक बिंदू ले लिया पी इस पी का हमको निर्दे सांक बताना है मतलब क्या होता है यक्स अच्छ से कितना दूरी पर है वाई अच्छ से कितना दूरी पर है तो ध्यान देंगे आप लो यक्स अच्छ ये है यक्स अच्छ से ये कितना दूरी पर है देखिए इसके सामने है तो कितना दूरी पर है देखिए एक, दो, तीन मतलब यहां से अगर हम लोग P से इस पर लंब खिचते हैं ऐसे ध्यान दिजिए P बिंद को अगर हमको बताना है कि इस यक्स वाले अच्छ से कितना दूरी पर है तो हम लोग क्या करेंगे यहां से यह लंब बहुत जो दूरी होगा यही नाप लेंगे मतलब कितना दूरी है देखिए, तीन तक का दूरी है, पलस तीन तक का यक्स अच्छ से कितना दूरी पर है पलस तीन तक का दूरी है यहा लिखते हैं अभी आप लोग समझेंगे YAKS अच्छ से पलस तीन मात्रक दूरी P है कितना दूरी है मात्रक मतलब जब सेमी मीटर नहीं दिया हो तो मात्रक लिखते हैं अब माली जी हम लोग बताते हैं अगर कहते हैं y अच्छ से p कितना दूरी पर है हम लोग क्या करेंगे p से यहां तक का जो दूरी है y अच्छ तक का इसको ना पेंगे हम लोग y अच्छ से कितना दूरी पर है तो कितना दूरी पर है देखिए y अच्छ यहां पूरा यहां से यहां तक मतलब 4 दूरी पर है लिखेंगे क्या y अच्छ से y अच्छ से पलस 4 मात्रक दूरी पर है वो बिन लुपी अब देखिए ध्यान दीजिए मतलब अगर हमको p तक जाना हो तो क्या करेंगा हम लोग चलते हैं यहां से यह भी ध्यान दीजिए यह मूल बिन्दू जो होता है यहीं चलते हैं पहले हमेसा यक्स पर चलेंगे कहीं भी जाना होगा हमको किसी भी चतुर्थांस में जाना होगा तो पहले यक्स पर चलेंगे बाद में y पर चलेंगे तो यहां से हम लोग चलेंगे यहां जाना है तो किस पर पहले यक्स पर चलेंगे हम लोग यहां पहुँचेंगे मतलब यक्स पर हम लोग कितना चले चार तक चले हमको वहां जाना है तो यक्स पर ही जाना है तो पलस चार तक आए निर्दे सांग देखिए कैसे लिखेंगे पहले यक्स निर्दे सांग कही लिखा जाता है फिर बाद में Y निर्दे सांग हम लोग यहां मूल बिंदू से चले कहा तक? 4 तक, मतलब यह 4 हमने लिखा कॉमा लगाएंगे अब हम लोग उपर गाए प तक हमको जाना था उपर क्या है? नीचे से उपर जाएंगे तो Y है उपर Y पलस होता है कहा तक हम गया है? पलस 3 तक तो यहां लिखेंगे पलस 3 मतलब पहला वाला जो निर्दे साही हो गया निर्दे सांग ब्रैकेट में हमने कॉमा लगा के लिखा बिंदू P का निर्दे सांग क्या हुआ? पलस 4 पलस 3 अब यह 4 और 3 इस बिंदू की स्थिती को बताते हैं कहां पर स्थिता? और देखिए एक बात यह भी ध्यान देंगे वही माइनस में राता तो हम लोग माइनस के तरफ चलते यक्स क्या है? दाये तरफ पलस बाये तरफ माइनस वाई क्या है? उपर के तरफ पलस नीचे के तरफ माइनस होता है इसको याद रखेंगे तो देखिए P का निर्दे सांग हमने आसानी से 4-3 बता दिया पहला वाला जो होता है यही यक्स होता है और दूसरा वाला यही y होता है हमें ऐसा याद रखेंगे जो पहला बिंदू लिखा होगा वो yaks पर मतलब yaks पर जो चलेंगे वो होता है और दूसरा जो होगा y पर चलेंगे वो होता है इसी yaks और y निदसांग का नाम होता है इस यक्स वाले का नाम भूज भी होता है और Y वाले का कोट भी होता है मालने जिए कोई ऐसे पुषता है बिन्दु P का निर्द सांग बताईए तो 4-3 बताएंगे यासे पुषता है बिन्दु P का यक्स निर्द सांग बताईए तो केवल चाम बिंदू P का Y नहीं रसाएंग बताईए तो 3 अगर कोई ऐसे पुछता है बिंदू P का भूज बताईए तब भी बात वही हुआ 4 भूज मतलब यक्स पर जो चलेंगे वही भूज होता है और Y पर जो चलते हैं वो कोटी होता है इसको आप लोग याद रखेंगे भूज और कोटी को वही दूरी बताना है यक्स अच्छ से कितने दूरी पर है तो यक्स अच्छ से अगर दूरी बताना हो तो Y वाला बताएंगे 3 ध्यान दिजी अगा यक्स अच्छ से दूरी तो y वाला बताना पड़ेगा दूरी के लिए और अगर y से पूच्छता है कितने दूरी पर है तो yaks वाला बताना पड़ेगा यह याद रखेंगा आप लो इसमें confused होते हैं लो अगर दूरी पूच्छता है yaks से कितना दूरी तो y वाला बताएंगे और अगर Y से कितना दूरी पूछता है तो यक्स बताएंगे यही हमने यहां लिखा हुआ तो यह दूरी के लिए होता है दूरी के लिए उल्टा बताएंगे बाखी यक्स अच वाई अच भूज कोट ऐसे बताएंगे आप लोग एक और हम लोग लेते हैं भी आप लोग किलियर होंगे जैसे माली जीए यहां पर हम लोग कोई एक बिंदू ले लेते हैं क्यूँ इसकी मतलब इसका हमको निर्दे सांग इसकी स्थिती बतानियत क्या करेंगे हम लोग मूल बिंदू से ही चलना शुरू करते हैं इसको याद रखेंगे हम लोग यहाँ पर खड़े हैं अब हमको जाना इस दूसरे वाले चतुर्थांस में इस Q बिंदू तक कैसे जाएंगे पहले हमने बताया हमें ऐसा यक्स पर ही चलेंगे फिर Y उपर जाते हैं Y उपर से नीचे जाएंगे तो Y है बाइस दाया जाएंगे तो ये वाला पूरा यक्स अच्छ है तो हम लोग यहाँ से इसमें जाना है तो पहले किधर जाएंगे उपर जाना नहीं है क्योंकि पहले यक्स में चलते हैं यक्स में आगाए यहाँ तीन तक देखिए यह तीन के सामने यह तो तीन तक आए तो तीन इधर क्या होता है यक्स माइनस होता है मतलब हम लोग आये माइनस 3 तक कॉमा लगाएंगे उपर हम लोग गाये हैं उपर y होता है तो एक के सामने तक है बिंदू यह देखिए उपर हम लोग कहा तक गाये एक तक मतलब हम लोग ऐसे आये उपर हम लोग गाये यह एक दूरी तक देखिए और ऐसे जो दूरी है ये कितना है माइनस 3 है उपर के तरफ y पलस होता है तो एक तक हम लोग गया है तो पलस एक लिखेंगे मतलब इस q का निर्देसांग माइनस 3 और पलस 1 हो गया तो इस तरह से निर्देसांग बताना है किसी बिंदू की स्थिती बताने के लिए जो दो सुचनाओं की जरूरत होगी उन्हीं दोनों को निर्देसांग कहेंगे कार्ती अतल आप लोग समझीगा जिसमें यक्स अच वाई या चारो चतुर थांसों कार्ती अतल होगा यक्स वाले निर्देसांग को भूज वाई वाले को कोट काते हैं मूल बिंदू का निर्देसांग जो होगा जीरो जीरो होगा क्योंकि यक्स में भी कुछ नहीं जाना है य में भी नहीं जाना है तो मतलब जीरो जीरो होगा इसका निर्देसांग यक्स दाएं तरफ प्लस बाएं तरफ माइनस वाई उपर प्लस नीचे माइनस होता है चीन हाप लोगों को याद रखना है चीन भी आप लोग ऐसे निकाल सकते हैं जैसे माली जी हमको इस वाले में जाना हो पहले चतुर्थांस में तो आप पहले कौन चलते है यक्स में यक्स इधर क्या होता है प्लस उपर अब जाएंगे यहां जाना है तो उपर y होता है उपर से नीचे इधर y उपर के तरफ प्लस है तो मतलब प्लस देखिए यही हमने बता हाथा कि पहले चतुर्थांस में दूसरे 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 में चलते हैं आप लोग जानते हैं तो यक सीधर होता है माइनस और फिर इसमें आना है तो नीचे आएंगे नीचे वाई माइनस मतलब यहां दोनों माइनस होता है चिन और इसमें यहां से हम लोग दाय तरफ जाएंगे तो प्लस होता है नीचे आएंगे मैनस होता है तो ऐसे देखिए चीन को याद रखना है माली जी ऐसे कोई बिंदू देगा कहेगा मैनस 3, 4 है किस चतुर थांस में होगा तो यही आप लोगों को बताना यह चीन ही याद रखेंगे तो माइनस और पलस है माइनस और पलस दूसरे वाले चतुर थांस में होते हैं तो बता देंगे आप लोग यह बिंदू दूसरे चतुर थांस में होगा उम्मीध है कि ये introduction आप लोगों को समझ में आया होगा कारती तल के बारे में काफी important है इसको आप लोग ध्यान से समझेंगे तो हमने बताया था शुरू में आप लोगों को कि प्रस्नावली के question भी बतायेंगे लेकिन ये वीडियो काफी बड़ा हो रहा तो introduction को आप लोग ध्यान से समझेंगे अब exercise solve करना काफी easy हो जाएगा तो अगले वीडियो में हम लो प्रस्नावली 3.2 को भी देखेंगे तो आज के लिए बस इतना है